हिप्पो पोटे मस अपना ज्यादातार समय पानी के अंदर ही बिताता है लेकिन इसके बाद भी हिप्पो को तैरना नहीं आता दरसल हिप्पो चाहकर भी नहीं तैर सकता वो इसलिए क्यूंकि हिप्पो के पूरे शरीर पर दो इंच मोटी वाटरपूफ की स्किन होती है और नीचे बहुती कम फैट और हाईली डेंस मसल होती है जिसके कारण ये पत्थर के जैसे पानी में डूप जाता है और पानी के अंदर ये अपनी सांस को रोक कर अपनी बोडी को पैरों की मदद से आगे धकेलता है आपको बता दू कि एक एडल्ट हिपो अपनी सांस 30 मिनिट की होती है वैसे क्या आपने कभी गोल्ट फिश को देखा है कमेंट करके जरूर बताना